प्रदेश के बहुचर्चित खान घूसकांड के आरोपी पूर्व आईएएस अशोक सिंघवी को मनी लॉन्ड्रिंग मामले की विशेष अदालत के से करारा झटका लगा है। मनी लॉन्ड्रिंग मामले की विशेष अदालत ने आरोपी अशोक सिंघवी की जमानत याचिका खारिज की है। बता दें कि सोमवार को पूर्व आईएएस अशोक सिंघवी ने ईडी मामलों की विशेष कोर्ट में सरेंडर कर जमानत याचिका दाखिल की थी, जिसके बाद कोर्ट ने केस के आरोपी सिंघवी की जमानत अर्जी को 4 जून तक के लिए टाल दिया था। अशोक सिंघवी ने जमानत याचिका में कहा कि उन्हें इस मामले में गलत तरीके से फंसाया गया है। इस मामले में जांच पूरी हो चुकी है और सह आरोपियों को जमानत मिल गई है। इसके अलावा वे सीनियर सिटीजन हैं और कई तरह की बीमारियों से ग्रसित हैं। ऐसे में उन्हें कोरोना संक्रमण का भी खतरा है। वहीं ईडी ने जमानत याचिका का विरोध करते हुए मामले को गंभीर बताया और कहा कि इस मामले में सह आरोपी भी लंबे समय तक जेल में रहे हैं।